बम्बम भोले त्वार Infinit तो आप सामने देखें कि किस तरह की भीर है और अभी हमारे उपाध्धर हमारे मनोशिना जी आैकर में नहीं है और अभी यात्रा के लिए यहासे जो हरी जंडी दिखांके हमारी यात्रा को आगे बढ़ाएंगे आप देख रहे हैं कि किस तरह से जोश है शद्धालूओं में और सब देखें चारों तरफ आपको इस समय बंबं होले का भोले का आप देखने होने का तो इस तरह से कुछ उस्सा है आज पहले जत्थे की रवाना होने की तो फाइनली मनुशिनाजी ने हमारे गारी क्यों हरी जंडी दिखा दिया जत्था को रवाना कर दिया टोटल 45 वाज पहली जत्था निकली है भगवती नगर से तो देखरे सामने की पहले गारी निकल रही है सामने से गारी निकल रही है उसके बाद इसके साथ पीछे से हमार बसे निकलेगी तो फिर चलिए हमारे साथ इस यात्रा में और पूरी वीडियो जरूर देखिएगा अमर्नाथ यात्रा की अगर आप इन दो बावा बर्फानी की यात्रा पर आ रहे हैं तो सबसे पहले आपको बढ़ाते की सामने मेरे ठीक सामूरेलवे स्टेशन दिख रहा है जमूरेलवे स्टेशन से आप सीधा निकलते हैं सीधा निकलने के बाद आप लेफ्ट साइड में चले जाएगा वहां पर यात्री निवास करके हैं यात्री निवास करके वहां अब अंदर जाएगा तो आपको आरफाइडी काउंटर मिल जाएगा अगर आपकी के वाईसी कम्प्लीट है तो आपको तुरंथ ही वेसी वेसी के वेसी के सामने में आपको यहां पर देख रहा है यहां पर यही है और यहां से काफी चेकींग करके हमें यहां अंदर जाना है तो चलते हैं भगवाति judge C applying के अंदर में तो आपको यहां पर पहले अपना याता पर्मिट दिखाने पड़ेगा उसके बाद ही आपको अपको अझाने मिलेगा तो इस तरह का तो इस तरह से पूरी चेकिंग होती है लेडिस के अलग है और जेंट की अलग है आप देख रहे हैं कि चार बार अभी अभी स्टार्टिंग से तो फाइल ली चेकिंग करा के हम पहुंच चुके समय बेसकेंप के अंदर में और हम चलते हैं आगे आगे भी बहुत सारी प्रोसेस हैं तो आपको चार ते पांच जगा में आपको पूरी चेकिंग देखने को मिल जाएगी आपको तो आप पीछी सेक्रूटी है के साथ यह य अलग है कॉंटर और जेंट के अलग कॉंटर है यहां पर आपको यहां पर देखिए यह फूल चेकिंग आपको तो सबसे पहले आप चल जाएए वहां पर लगेज रखने के लिए अपना रूम का कर वाली जो कि आपको पचास रुपया पढ़ता है आपको उपर में हॉल मि अलग करना पड़ेगा उसके बाद सीधा आप यहां से आईएगा और यहां पर जाके आपको सिर्फ यहां पर आपको रूम लेनी हैं चाहे जी से लेनी है उससाब से भढ आपको मिल जाएगा इसके आपकी ठीक सामने में यहां पर बस स्टैंड का कॉंटर जो टिकट आपको यहां पर इस तरह से हॉल मिल जाएंगे और यहां पर करीब से करीब आपको 100 लोग रह रहे हैं मतलब इस तरह का गद्दा लीजे और बिच्छाइए और आप अराम से यहां पर विश्ञाम कर सकते हैं फुली एसी है लेकिन इसी काम करती नहीं है लेकिन फुली एसी बताते हैं और यहां पर फिर चले आपको हम दिखाते हैं कि अगर आप आपको पढ़ जाएगा 100 रुपया और गद्धे आप यहां ले सकते गद्धे तखिया जो कि आपको रिफेंडेवल हो जाता है कि यहां पर आपको पहले कटवाना होगा उसके बाद यहां से आपको गद्धे और चाय कंबल मिल जाएंगा राम से है जो है है और सामने आपको दिख जाएगा यहां पर ए मकलाजर टुम अपको Technology कि सम्मान है आप इस तरह के के कलाजर में जाएंगे इस तरगी कि नीचे आपको सिम लिघेंगे पोस्टफ एय किल जाएंगे ऑठ जिकियो ले सकते हैं क्यूंकि उपर में आपको जाकर जम्मुन करने के बाद आपकी सीम काम नहीं करेगी टादे आपको क्या साम में यहां पर मनो शिना ज्यां पर निरक्ष्ण के लिए आने के अवाले हैं जो कि आपके पूरी सीक्री değer के रिवस्था चेक करने की लिए आने वाले हैं तो इस समय पूरी फोर्स इस समय उन्हें इंतिजार कर रही है और पूरे स्क्रीटी टाइट है समय भगवती निवास में तो चलिए हम यातरी निवास का आपको दिखाते हैं आगे की और की मनुसिना जी के लिए कितनी भी आए हैं डियाईजी साहिप और उसके डियाईजी सा जानकारी की कल्याम रन्या थ्यात्रा में क्या-क्या मतलब किस तरह से निकलेगी तो इस तरह की हाई लेवल की मिटिंग चल रही है इस वक्त फाइनली हमारे मनुसिना जी पहुंच चुके हैं इस समय भगवती निवास में और यहां देखें उनकी गाड़ी आ चुकी है पूरी फोर्स के साथ में आई है और पूरी चेकिंग अभी कॉन्फरेंस मिर्टिंग होने वाली की कल यात्रा निकलेगी तो किस तरह से तो पू धालू को मस्ती में जूमे रहे हैं तो हमारे साथ इसी तरह से बने रहेगी अगर यात्रा अच्छी लग रही होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए का हर हर महां दे